Welcome and welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे tweencraft में जो हमें प्रॉब्लम आ रही थी कैरेक्टर को कैसे बिठाना है, वो प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो गई है। तो मैं आपको बताती हूँ किस तरह से हम न्यू अपडेट के बाद अपने कैरेक्टर को बिठा सकते हैं। tweencraft में आने के बाद सबसे पहले हमें क्या कर देना है, सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे सामने बैकग्राउंड का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से कोई एक बैकग्राउंड आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से कोई भी आप बैकग्राउंड ले सकते हैं। बैकग्राउंड लेने के बाद यहाँ पे हमारे सामने कैरेक्टर का जो ऑप्शन आ जाता है, वहाँ से आप एक कैरेक्टर सेलेक्ट कर लेंगे। कोई सा भी यहाँ से आप कैरेक्टर ले सकते हैं। अब यहाँ पे कैरेक्टर को लेने के बाद इस तरह सा इंटरफेस हमारे सामने आ जाता है। अब यहाँ पे हम देखेंगे जिस तरह से यहाँ पे हमें जो वाइट कंट्रोलर दिखता था वो हमें नहीं दिख रहा है, पर हम अपने फिंगर की हेल्प से कैरेक्टर को इधर उधर कर सकते हैं। लेकिन जो पहले हम अपडेट से पहले फिंगर की हेल्प से कैरेक्टर को बिठा पाते थे वो हम नहीं बिठा पा रहे हैं। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आपको कैरेक्टर के ऊपर टैप करना है। उसके बाद आप देखेंगे कि इसके आसपास ब्लू ब्लू डॉट से हमें कुछ दिख रहे हैं, इनसे आप देख सकते हैं। आपको कैरेक्टर पे क्लिक करने के बाद अपने फिंगर को इस तरह से आप मूव करेंगे, जैसे अगर आपको इसके पैर को अगर इधर से उधर करना है, इसके हाथ को इससे आप कर सकते हैं। एंड एक और चीज़ यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे जो पहले इसके फेशियल एक्सपीरियंस चेंज नहीं हो रहे थे, यहाँ पे आप देखेंगे, ये देखिए अब फिंगर की हेल्प से अब वो भी कर सकते हैं। एंड यहाँ पे जो हमारा मेन चीज़ है कैरेक्टर को बिठाना, वो आप किस तरह से कर सकते हैं, यहाँ पे आपने बस अपनी फिंगर को टच करना है एंड यहाँ पे आपका कैरेक्टर बैठ जाएगा। कैरेक्टर यहाँ पे करने के बाद आप देखेंगे हमें साइड से डन का ऑप्शन दे रखा है, डन के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जब आप डन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तभी हमारा कैरेक्टर बैठा हुआ सेव हो जाएगा। यहाँ पे हमारा कैरेक्टर बैठ गया है एंड इसको यहाँ पे आप फिंगर की हेल्प से ऊपर की तरफ बैठा सकते हैं। तो यहाँ पे गाइस किस तरह से आपने देखा हम अपने कैरेक्टर को बैठा सकते हैं, जो कि न्यू अपडेट के बाद हमें पता नहीं चल रहा था किस तरह से बैठाना है। सिंपल से इसका सॉल्यूशन मिल गया है। कैरेक्टर पर टैप करेंगे एंड फिंगर की हेल्प से आप इसको बैठा सकते हैं, उठा सकते हैं एंड इसके हाथ वगैरह को भी आप आराम से मूव कर सकते हैं। तो इस तरह से आप टैप करेंगे यहाँ पे कैरेक्टर के ऊपर एंड आपको अब कंफ्यूज होने की ज़रूरत तो नहीं है, बस आपको टैप करना है। अगर आपको इसके हाथ, हाथ पैरों को भी इधर से उधर करना है, इसके फेस की एक्सप्रेशन को इधर से उधर करना है, तो आपको बस अपनी फिंगर टिप से इधर से उधर कर सकते हैं। आई होप आपके सामने आ गया होगा। और आप ऐसे ही सेम चीज़ किसी भी कैरेक्टर के साथ यहाँ पे कर सकते हैं। आपको अपना कैरेक्टर लेना है, अगर आप अपनी वीडियो में कैरेक्टर को सेट करवाना चाहते हैं, आपको कैरेक्टर के ऊपर टैप करना है एंड आप अपनी फिंगर की टिप से कैरेक्टर को बैठा सकते हैं एंड इसके हाथ पैर को भी मूव कर सकते हैं एंड फेस एक्सप्रेशन को भी इस तरह से आप मूव कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो, और वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कर देना। कोई डाउट हो तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं।